Welcome to Tallent never silent. Dear students, जैसा कि आपको पता है कि हम लोगों ने एक नया सेशन शुरू किया है जिसका नाम है राजनीतिक शास्त्र। इस सेशन में हम लोग टोटल राजनीतिक शास्त्र के बारे में हर एक टॉपिक बिल्कुल अच्छी तरह से पढ़ेंगे। सबसे पहले हम सत्रह सौ तिरासी, सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के बारे में पढ़े थे और उसके बाद आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। अगर आप लोगों ने सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट नहीं देखा है तो मैं उसका जानकारी इसी वीडियो में ब्रीफली दे दूंगा, क्योंकि सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट और सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट एक दूसरे से कनेक्टेड है। तो चलिए शुरू करते हैं सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट। और हाँ, इस एक्ट को पढ़ने के बाद हम इससे रिलेटेड कुछ MCQ भी सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। इस एक्ट का नाम तत्कालिक प्रधानमंत्री विलियम पिट के नाम पर रखा गया। गाइज, अगर आपको कहानी समझ में आ रही है तो सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट का नाम इसीलिए रखा गया क्योंकि पहली बार ब्रिटिश संसद ने ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को रेगुलेट करना चाह रही थी। क्यों करना चाह रही थी? तो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी खुद उनसे पैसे मांगने आई थी, क्योंकि उस वक्त ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी थोड़ा फाइनेंशियल क्राइसिस से गुजर रही थी। कुछ खामियां रह गई थी सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में, उसी को दूर करने के लिए सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट लाया गया। इस एक्ट में आपको यह साफ झलक आएगी कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के पास जो भी शक्तियां निहित थी उसे संसद अपने हाथों में लेने का कोशिश करेगा, क्योंकि संसद को इस बात से चिंता थी कि कहीं कंपनी इतना मजबूत ना हो जाए कि कल ब्रिटिश सत्ता के सामने खड़ी हो जाए। फाइनली हम ये कह सकते हैं कि पिट्स इंडिया एक्ट ब्रिटिश संसद की कोशिश, ब्रिटिश संसद कोशिश में लगी है कि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा भारत में जितने भी अधिकार क्षेत्र प्राप्त किए गए हैं वह ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के अधीन ना आके संसद के पास आए। कंपनी व्यापार करे तो हमें कोई कठिनाई नहीं है, हमें कोई आपत्ति नहीं है, बट अगर कंपनी अपनी शक्ति का विस्तार करे, कहीं ना कहीं संसद इस बात से अवगत था कि भारत जैसे देश पर ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी का विस्तार ब्रिटिश संसद के लिए आगे चलकर समस्या खड़ी कर सकती थी। इसी बहाने जब कंपनी ब्रिटिश संसद से पैसा मांगने आई तब संसद ने नियंत्रित करना शुरू कर दिया, I mean regulate करना शुरू कर दिया। तो चलिए आज हम देखते हैं कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में क्या बड़े बदलाव किए गए। तो सबसे पहला बदलाव था कि गवर्नर जनरल के अधिकारों तथा स्थिति को स्पष्ट करना। दूसरा था प्रशासनिक सुधारों को वातावरण निर्मित करना। तीसरा था कि कंपनी पर पार्लियामेंट के नियंत्रण को और मजबूत करना। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि क्या लिखा है, कंपनी पर पार्लियामेंट के नियंत्रण को मजबूत करना। मीन्स कि जो पार्लियामेंट है वह कंपनी से कुछ शक्तियाँ अपने हाथ में लेना चाहती है, अपना नियंत्रण उस पर मजबूत करना चाहती है, रेगुलेट करना चाहती है। नेक्स्ट है, कंपनी के शासन पर प्रभावी नियंत्रण रखने हेतु इंग्लैंड में छह सदस्यीय बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया।
बोर्ड ऑफ कंट्रोल, ये वर्ड थोड़ा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन पिट्स इंडिया एक्ट के बारे में आप जहाँ कहीं पढ़े होंगे सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो यही आता है कि इस एक्ट के द्वारा छः सदस्यीय बोर्ड ऑफ कंट्रोल का गठन किया गया। तो आइए जानते हैं बोर्ड ऑफ कंट्रोल क्या होते हैं। इससे पहले हम जानते हैं कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या होते हैं, क्योंकि ये दोनों वर्ड एक दूसरे से मिलते जुलते हैं। तो चलिए जानते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स क्या होते हैं। तो गाइज, जब कंपनी भारत में व्यापार करने आई थी तो उस वक्त 24 लोगों का एक मंडल था जिसे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स कहा गया। इन लोगों की जो रिटायरमेंट एज थी, आई मीन कार्यवर्ष, वो चार साल के लिए थी, ऐसा रेगुलेटिंग एक्ट में बताया गया। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स मीन्स संचायक, संचा, संचालक मंडल होता है जो व्यापार करने के उद्देश्य से आई थी। लेकिन आगे चल के जब कंपनी ये सोचने लगी कि क्यों ना भारत पे व्यापार के साथ साथ राजनीतिक अधिकार भी करना शुरू कर दिया जाए, तो एक ही बोर्ड ऑफ कंट्रोल था और दो काम को संभालना था, तो ये कैसे मुमकिन होगा। तो उन लोगों ने क्या सोचा कि चलो हम लोग एक और बोर्ड का गठन करते हैं जिसका नाम होगा बोर्ड ऑफ कंट्रोल, जो सबको कंट्रोल करेगा। गाइज, ये जो बोर्ड ऑफ कंट्रोल है वह डायरेक्ट संसद को रिपोर्ट करता था। आइए पहले हम इसके थोड़ा बेसिक रूल को जान लेते हैं कि ये कैसे काम करेगी और संसद कैसे ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को अपने हाथ की कठपुतली बनाएगी। तो आइए देखते हैं। तो 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट से पहले ये होता था कि बम्बई एवं मद्रास के गवर्नर होते थे जो डायरेक्ट रिपोर्ट करते थे British British East India company को। उसके बाद 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट के बाद संसद रेगुलेट करना शुरू की और हम लोग पीछे देख चुके हैं कि गवर्नर के ऊपर गवर्नर जनरल होने लगे और गवर्नर जनरल जो थे वो रिपोर्ट करने लगे डायरेक्ट संसद को। तो चलिए बनाते हैं सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट का एक कानूनी ढांचा। तो होता यह था कि गवर्नर के ऊपर गवर्नर जनरल, गवर्नर जनरल के ऊपर British East India Company, I mean board of control, board of directors, board of directors के ऊपर होने लगे बोर्ड ऑफ कंट्रोल और बोर्ड ऑफ कंट्रोल के ऊपर होने लगे संसद। कहानी आपको समझ में आ रही है ना टोटल, कि संसद जो है वो ऊपर है, सर्वोत्तम है और वो सबको रेगुलेट करना चाह रही है। ऐसे आप देख सकते हैं, ऐसे लगातार ऐसे कर, तो ये चीज़ आपको समझ में आया ना। तो चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे। तो अगला है, सदस्य की नियुक्तियाँ ब्रिटिश क्राउन द्वारा की जाती थी और उनका वेतन भारत के राजस्व से दिया जाता था। भारत का राजस्व मतलब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा जो भी कमाया गया लाभ है या फिर वसूला गया या फिर हड़पा गया। तो ऐसे देखते हैं कि कैसे कंपनी, कंपनी को अपने हाथ में रेगुलेट कर, कर रही है ये संसद और कैसे एक मतलब एक के बाद एक आरोप थोपते चली जा रही है संसद। तो इसमें आप देख सकते हैं कि वेतन जो है वह कंपनी को अब देना है, संसद तो नियुक्तियां करेगी ही करेगी, लेकिन जो वेतन होगा वह देना पड़ेगा ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी को। तो ऐसे टोटल अधिकार करना चाह रही है। चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट पे। तो अगला पॉइंट पढ़ने से पहले मैं आपका थोड़ा टेस्ट लेना चाहूँगा। चलिए मैं इसी क्वेश्चन में आपसे ले ही लेता हूँ। चलिए बताइए, गवर्नर जनरल की पार्षद की संख्या पहले क्या थी और उसको घटाया गया इस एक्ट में या फिर बढ़ा दिया गया?
उसके बाद मैं पढ़ देता हूँ, गवर्नर जनरल को मत देने का अधिकार भी सत्रह सौ चौरासी के पिट्स इंडिया एक्ट में दे दिया गया। चलिए मैं इससे पहले जो क्वेश्चन पूछा उसका जवाब आप, आप दे दीजिए। तो क्वेश्चन क्या था कि गवर्नर जनरल की संख्या और गवर्नर जनरल की पार्षद की संख्या पहले क्या थी। अगर आप लोगों ने सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट देखा होगा तो मैंने इसको MCQ के तौर पे कराया था और पहले भी कराया था। चलिए बताइए, चलो मैं ही बता देता हूँ, पहले चार थी। अब ये बता दीजिए आप कि इस एक्ट में सत्रह सौ चौरासी के एक्ट में उसको घटाया गया या फिर बढ़ाया गया। अब थोड़ा सा दिमाग लगाइएगा तो बता दीजिएगा, सोच लिए, मैं ही बता देता हूँ, ज़्यादा जोड़ने दीजिए दिमाग पे। तो मैं बता देता हूँ, इसमें घटाया गया क्योंकि ऑब्वियस सी बात है जो संसद है वो अपने हाथ में रेगुलेट करेगी, तो जो गवर्नर का पावर है उसको तो कम करेगी ही करेगी, तो इसमें घटा दिया गया। तो कितना कर दिया गया, तीन। इसको आप याद रखिएगा, घटाया गया मतलब चार से कम ही होगा, ज़्यादा नहीं होगा। तो नेक्स्ट पॉइंट है, गवर्नर जनरल की पार्षद तथा मुंबई एवं मद्रास प्रांतों की परिषद की सदस्य की नियुक्तियां कंपनी के भारत स्थित अधिकारों में से किए जाने की व्यवस्था की गई। इसको आप थोड़ा समझ लीजिएगा, मैं समझा देता हूँ फिर से। जो गवर्नर जनरल की जो पार्षद की संख्या थी, पहले क्या होती थी कि वो बम्बई एवं मद्रास के जो पार्षद, पार्षद की जो सदस्य की नियुक्ति थी वो कंपनी जो करती थी वह भारत के अधिकारियों में से नहीं करती थी। लेकिन इस एक्ट में क्या हुआ कि भारत में जो अधिकारी नियुक्त पहले से किए गए हैं उसी में से उसको नियुक्त करने का अधिकार भी मिल गया। उसके बाद है गवर्नर जनरल तथा गवर्नरों की नियुक्तियां यद्यपि संचालक करते थे, लेकिन नियुक्ति से पूर्व उन्हें ब्रिटिश क्राउन से स्वीकृति लेनी आवश्यक थी। अगला है गवर्नर जनरल तथा गवर्नर को वापस बुलाने का अधिकार भी ब्रिटिश क्राउन को सौंप दिया गया। नेक्स्ट पॉइंट है, अब गवर्नर जनरल इंग्लैंड सरकार की अनुमति के बिना ना तो किसी भारतीय राज्य से युद्ध कर सकती थी और ना ही संधि कर सकती थी। ये पॉइंट थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसके बारे में थोड़ा हम डिस्कस कर लेते हैं। इससे पहले क्या होता था कि जो भी कंपनी थी, आ, मतलब इसके पहले क्या था, कंपनी प्लासी का युद्ध लड़ा, बक्सर का युद्ध लड़ा, तो अपने मर्जी से लड़ा, क्योंकि वो अपने आ, जो समा जो व्यापार था उसको विस्तृत करना चाह रहा था, विस्तार करना चाह रहा था। लेकिन अब क्या हुआ, इस एक्ट में क्या हुआ कि उसे कोई भी संधि करनी थी किसी राज्य से, राज हो, नवाब हो या फिर राजा महाराजा हो, उनसे संधि करनी है या फिर युद्ध करना है, तो उनके साथ जो भी कुछ करना है उससे पहले उसे संसद से अनुमति लेनी होगी, यानी संसद को सर्वोच्च बना दिया गया। हम कह सकते हैं कि कंपनी के हाथ की जो भी शक्तियाँ लगी थी कहीं ना कहीं संसद की ओर जाती नज़र देखेगी, आपको दिखाई देगी इसमें। नेक्स्ट पॉइंट है, पहली बार कंपनी के भारतीय प्रदेशों को ब्रिटिश राज कहा गया। इस पॉइंट को थोड़ा आप याद कर लीजिएगा, मार्क कर लीजिए इस पॉइंट को, क्योंकि ये पॉइंट थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ। तो नेक्स्ट है, कोलकाता स्थित सर्वोच्च न्यायालय के क्षेत्राधिकार को केवल ब्रिटिश नागरिकों तक सीमित कर दिया गया। नेक्स्ट है, कंपनी के वाणिज्य संबंधी विषयों को छोड़कर सभी सैनिक, असैनिक तथा राजस्व संबंध मामले को एक नियंत्रण बोर्ड के अधीन कर दिया गया। अगर आप लोगों ने सत्रह सौ तिहत्तर के एक्ट को बिल्कुल अच्छी तरह से देखा होगा तो ये क्वेश्चन उसमें भी था, लेकिन उसमें क्या था कि जो पहले सैनिक जो थी या फिर जो भी असैनिक बल थे या फिर राजस्व था वो टोटल कंपनी के पास रहता था। लेकिन इस एक्ट में क्या हुआ कि जो सैनिक है वो डायरेक्ट रिपोर्ट करने लगे नियंत्रण बोर्ड को, यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल को। तो चलिए बढ़ते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। तो अगला है, इस एक्ट के द्वारा द्वैत शासन को पुनः शुरू किया गया जो अठारह तक चलती रही। मैंने क्या बोला? पुनः, यानी इससे पहले भी कभी द्वैत शासन की शुरुआत हुई थी। तो जी हाँ, इससे पहले बंगाल में सत्रह सौ पैंसठ से लेकर सत्रह सौ बहत्तर तक द्वैत शासन की शुरुआत रॉबर्ट क्लाइव ने की थी। उस वक्त कंपनी कंपनी जो थी वो व्यापारिक काम संभालती थी और जो नवाब थे वो प्रशासनिक काम संभालते थे। तो वहाँ पे दो आदमी का शासन हो गया, इसलिए वहाँ पे द्वैत शासन बंगाल में रहा। इसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लिखा है कि जो सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट है उसमें कंपनी के द्वारा चलाया जाता था और दूसरा संसदीय बोर्ड के द्वारा शासन चलाया जाता था। द्वैत शासन का जनक लियोनेल कार्टिस को माना जाता है, जो अपने बुक डायरकी में द्वैत शासन के बारे में बताया है। रॉबर्ट क्लाइव जो है वो बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना की, इसलिए इन्हें बंगाल में द्वैत शासन का जनक माना जाता है। यह सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है। तो चलिए सॉल्व करते हैं कुछ MCQ जो अभी तक State PSC में पूछे गए हैं। तो हमारा पहला MCQ है, निम्नलिखित में से किस अधिनियम के द्वारा नियंत्रण मंडल की व्यवस्था की गई? ऑप्शन आप देख सकते हैं, ऑप्शन है रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर, पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी, चार्टर एक्ट अठारह सौ तेरह या फिर चार्टर एक्ट अठारह सौ तैंतीस। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर बी, यानी कि पिट्स इंडिया एक्ट। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तो अगला है, भारत में प्रारंभिक अंग्रेजी प्रशासन के संदर्भ में किस अधिनियम के अंतर्गत बोर्ड ऑफ कंट्रोल का अध्यक्ष भारतीय मामलों का मंत्री बना? ऑप्शन आप देख सकते हैं, तो इसका जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तो अगला है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक है, पिट्स इंडिया एक्ट के माध्यम से गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्यों की संख्या घटाकर तीन कर दी गई। दूसरा है, पिट्स इंडिया कंपनी का भारतीय व्यापार पर एकाधिकार समाप्त कर दिया। तीसरा है, पिट्स इंडिया एक्ट के अंतर्गत एक अनुपूरक अधिनियम द्वारा विशेष मामलों में गवर्नर जनरल को कमांडर इन चीफ का पद धारण करने की अधिकारिता प्रदान की गई। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर सी, यानी कि एक और तीन। तो चलिए बढ़ चलते हैं हम लोग अपने नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। तो अगला है, पिट्स इंडिया एक्ट के तहत भारत के अधिनियम में निम्नलिखित में से कौन सा प्रावधान नहीं था?
मतलब कौन सा इसमें उल्लेखित नहीं था? ऑप्शन आप देख सकते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कंपनी को केवल व्यापारिक कार्यों का प्रबंध चालक मंडल को करना था। तो गाइज ये सेशन यहीं पे कंप्लीट होता है। आप हमसे जुड़े रहने के लिए आप मेरा चैनल Tallent never silent को अवश्य सब्सक्राइब करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ शेयर और लाइक ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में 1813 के चार्टर एक्ट में। धन्यवाद।